शाकाहारी मांसाहारी, यही सब आज के इस वीडियो में हम समझने वाले हैं। गाइज आप सबको क्लियरली दिख रहा होगा शाकाहारी, ओके, जिसे इंग्लिश में कहते हैं वेजिटेरियन, या इसे और भी कहें तो हर्बीवोरस के नाम से जानते हैं, ठीक है। गाइज यहाँ पर मैंने परिभाषा में लिख रखा है आसानी से क्या कि जो जंतु पेड़ पौधे से प्राप्त भोजन, गाइज पेड़ पौधे से प्राप्त भोजन, आप सबने यार धान, गेहूं, जौ, भूसा और आप सबने आलू, बैगन, टमाटर, ये सब का नाम तो सुना ही होगा, और फल जितने भी होते हैं वो सब, ये सब कहाँ से प्राप्त होते हैं? ये सब पेड़ और पौधों दोनों से प्राप्त होते हैं। तो गाइज यही सब भोजन को, मतलब आप घास जानते हैं, जी हाँ घास, जो केवल और केवल पेड़ पौधे से प्राप्त भोजन को खाता हो गाइज उसे ही कहते हैं शाकाहारी। ओके गाइज यहाँ पर आप आसानी से देख सकते हैं, एग्जाम्पल में मैंने ले रखा है क्या कि हिरन, गाय, भैंस, बकरी, भेड़, बंदर, हाथी, घोड़ा इत्यादि इत्यादि। कहने का मतलब ये कि अभी और भी आप ले सकते हैं। गाइज शाकाहारी में बस केवल और केवल एक ही चीज़ आपको ख्याल रखना है कि केवल और केवल पेड़ पौधे से प्राप्त भोजन को खाएंगे। जैसे आपने कभी देखा है हिरन, गाय, भैंस, एग्जाम्पल में आपको हम गाय लेते हैं। गाय आप देखे होंगे दूरा पर या कहीं पर देखते होंगे तो ज़्यादातर घास खाती है, फल खाती है, अनाज खाती है, तो ये सब चीज़ों को खाती है। क्या आपने कभी गाय को मांस खाते हुए देखा है? नहीं देखा है। तो भाई साहब हमारा जो गाय है ना, ये क्या है? शाकाहारी है। यहाँ पर जितने भी आपको दिख रहे हैं ये सब के सब शाकाहारी हैं। ये शाकाहारी क्यों है? क्योंकि ये पेड़ पौधे से प्राप्त भोजन को खाती हैं। पेड़ पौधे से जो भी भोजन प्राप्त होता है उसको ही ये सब खाते हैं। घास हो गया, भूसा हो गया, फल हो गया, अनाज हो गया, ये सब कहाँ से आते हैं भाई? ये सब के सब पेड़ पौधे से ही तो आते हैं। यही सबको खाते हैं जिनको ही बोलते हैं हम शाकाहारी। तो उम्मीद है कि आपको शाकाहारी के बारे में कुछ जानकारी प्राप्त हो गया होगा। तो बस यही था शाकाहारी में और कुछ नहीं। तो गाइज आप सबको क्लियरली दिख भी रहा होगा मांसाहारी, जिसे इंग्लिश में कहते हैं नॉन वेजिटेरियन। गाइज इसे और भी इंग्लिश में कहते हैं कार्निवोरस। ओके, यहाँ पर मैंने परिभाषा लिख रखा है कि जो जंतु केवल और केवल मांस खाता हो उसे हम कहते हैं मांसाहारी, यानी नॉन वेजिटेरियन। गाइज यहाँ पर आप परिभाषा देख पा रहे हैं, परिभाषा में कह रहा है कि जो जंतु केवल और केवल मांस खाता हो उसे ही कहते हैं हम मांसाहारी। तो यहाँ पर आप एग्जाम्पल में देख सकते हैं बाघ, चीता, सील, लोमड़ी, लकड़बग्घा, रीछ, सांप और मेढक और भी होते हैं। तो गाइज ये सब क्या है? ये हमारे मांसाहारी जंतु है। ये मांसाहारी क्यों है? क्योंकि ये सभी के सभी मांस खाते हैं। जी हाँ साथियों, केवल और केवल ये मांस खाते हैं। तो आपको आसानी से मांसाहारी में याद रखना है कि जो केवल और केवल मांस खाएगा उसे हम क्या कहेंगे? मांसाहारी। ठीक है, तो यहाँ पर परिभाषा मैंने लिख रखा है, वो भी आसानी से अगर आप इसको लिखना चाहते हैं तो वीडियो को रोकिए और आसानी से लिखिए। तो गाइस आपको मांसाहारी के बारे में आया कि नहीं आया?
यहाँ पर ये जंतु क्या है, मांसाहारी है, ठीक है। उम्मीद करता हूँ कि आपको मांसाहारी के बारे में जानकारी प्राप्त हो गया होगा। तो मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।